हेलो दोस्तों, welcome back to my channel skill study channel. जैसा कि दोस्तों आपको पता है, ssc gd constable का एग्ज़ाम 16 नवंबर यानी कि आज से स्टार्ट हो रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको 16 नवंबर के मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक और क्वेश्चन बताने वाले हैं। यहाँ पे मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, सीधे टॉपिक पे चलता हूँ। तो यहाँ पे जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लिखे हैं वो जीके के हैं, मैथ के हैं, रीजनिंग के हैं। तो आप इसकी पीडीएफ को तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए telegram channel से डाउनलोड कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मैं जो आपको क्वेश्चन बताने वाला हूँ, आपको यहाँ से लेवल का पता चल जाएगा कि कितने लेवल तक आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों जैसे ही एग्ज़ाम कंप्लीट होता जाएगा, exam analysis होता जाएगा, मैं आपको रिपीटेड क्वेश्चन भी बताऊंगा कि कौन सा क्वेश्चन रिपीट हुआ है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है इन क्वेश्चन से। मैंने जो भी क्वेश्चन लिए हैं वो एकदम सेलेक्टेड क्वेश्चन है और आने वाले शिफ्टों में या हो सकता है आज ही आपसे एक आध क्वेश्चन इनमें से पूछ लिया जाए। तो चलिए मैं इन क्वेश्चन को देख लेता हूं। जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं, पहला क्वेश्चन है कि भारत का एसआई मात्रक क्या है। तो इसका दोस्तों आंसर होगा न्यूटन। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो सेकंड क्वेश्चन है ये है एक हाउस पावर में किसके बराबर है, तो 746 वाट बराबर होता है एक हाउस पावर। अब यहाँ पे आपको कुछ समझ में आया होगा कि आपका लेवल कैसा होने वाला है। आपका लेवल ग्रुप डी के हिसाब से होने वाला है। अब यहाँ पे दोस्तों जो मात्रक का नाम आया है तो यहाँ पे यूनिट से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। डेफिनेटली साइंस का भी थोड़ा बहुत पोर्शन आने वाला है जो कि जीके के लेवल का होता है। तो ये तो नॉर्मल है, ये सभी को पता होता है। यूनिट से भी क्वेश्चन आएगा एंड जो पावर शक्ति वाला पार्ट है साइंस का उससे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसीलिए मैंने यहाँ पे दो सेलेक्टेड क्वेश्चन रखे हैं और ये किसी भी शिफ्ट में पूछे जाएंगे। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, बिहार राज्य के सीएम का नाम क्या है? नीतीश कुमार इनका नाम है। तो यहाँ पे आपको समझ में आया होगा कि सीएम से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको इंडिया के जितने भी स्टेट हैं उनके सीएम का नाम अवश्य याद रखना है। साथ ही साथ उनकी राजधानी कहाँ है राज्य की, और राज्य के गवर्नर का नाम और राज्य का स्थापना दिवस, ये आपको पता होने चाहिए। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद दोस्तों चौथा क्वेश्चन यहाँ पे है, ये है टोक्यो ओलंपिक से। ये बिल्कुल दोस्तों लेटेस्ट न्यूज है, यानी कि यहाँ से भी क्वेश्चन बनेंगे। टोक्यो ओलंपिक में सबसे अधिक गोल्ड मेडल किस देश ने जीता है? तो ऐसा नहीं यही क्वेश्चन आए, हो सकता है आ जाए टोक्यो ओलंपिक में किस देश ने सबसे कम मेडल जीते हैं, या इंडिया में गोल्ड मेडल किसने जीता है, सिल्वर मेडल कितना जीत किसने जीता है, या इंडिया में टोटल कितने मेडल जीते गए हैं। तो किसी भी तरह से क्वेश्चन बन सकता है। फिलहाल ये क्वेश्चन था किस देश ने सबसे अधिक गोल्ड मेडल जीते हैं, तो वो है यूएसए।
इसके बाद बात की जाए आईपीएल 2021 खिताब किस टीम ने जीता है, तो आईपीएल का खिताब 2021 वाला चेन्नई ने जीता है। तो आईपीएल से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आईपीएल से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं? आईपीएल से हाईएस्ट विकेट, हाईएस्ट रन, साथ ही साथ पर्पल कैप, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये भी पूछा जाएगा कि आईपीएल की किस टीम का मालिक कौन है, किस टीम का कोच कौन है और साथ ही साथ उनके कैप्टन कौन है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ है, तो ये अहमदाबाद, अहमदाबाद में है, जिसका नाम है मोदी स्टेडियम। तो इंडिया में जितने भी स्टेडियम हैं या मंदिर हैं ये भी आपको याद रख के जाना है। साथ ही साथ जो भी दर्रा हैं या गुफाएं हैं उनसे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है, हैंग में ये स्थित है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। तो जितने भी अंतर्राष्ट्रीय हेडक्वार्टर हैं उनसे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बहुत से अंतर्राष्ट्रीय हेडक्वार्टर हैं जिनकी लिस्ट आपको मिल जाएगी यूट्यूब पे या टेलीग्राम पे, आप उनको देख लीजिएगा, वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है, तो ये सियाचिन है। तो यहाँ पे एक टॉपिक आपको मिलता है कि भारत का सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे अधिक और सबसे कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे अधिक यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद है मध्य प्रदेश राज्य कितने राज्यों से घिरा हुआ है, तो पांच राज्यों से घिरा है। इसी तरह से दोस्तों क्वेश्चन बन सकता है कि नेपाल जो है, नेपाल की सीमा जो है वो भारत के कितने राज्यों से लगती है, या चीन की सीमा कितने राज्यों से लगती है, या पाकिस्तान की सीमा इंडिया के कितने राज्यों से लगती है। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी कि जो भी इंडिया के पड़ोसी देश हैं उनसे क्वेश्चन सबसे अधिक बनते हैं। इसके बाद दसवां क्वेश्चन है, भारत में शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं, तो हिमालय में जो है शंकुधारी वन सबसे अधिक पाए जाते हैं। लेकिन वन से भी क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे कि सबसे अधिक वन कहाँ पाए जाते हैं, भारत में वन का कितना प्रतिशत भाग कहाँ पे स्थित है, इस तरह से वन से भी जंगलों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद आता है कि गन्ना सबसे अधिक कहाँ उगाया जाता है, यूपी में गन्ना सबसे अधिक उगाया जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन ये आता है कि कौन सी फसल किस समय की जाती है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। साथ ही साथ कौन सी फसल सबसे अधिक किस देश में या किस राज्य में होती है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इसके बाद बारहवां क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा बांध कहाँ है, भाखड़ा बांध। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको नदी भी, नदियों के नाम भी याद रखने हैं, किस राज्य से कौन सी नदी निकलती है, कौन सी नदी कहाँ जाती है, किस नदी की कितनी लंबाई है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इसके बाद तेरहवां क्वेश्चन है, भारतीय गैंडे कहाँ पाए जाते हैं, तो काजीरंगा नेशनल पार्क है, ये एक सींग वाले वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। काजीरंगा नेशनल पार्क का क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आपके एग्ज़ाम पेपर में आना ही आना है। तो यहाँ पे दोस्तों नेशनल पार्क जितने भी हैं इंडिया के, ये आपको याद करके जाना होगा। चौदहवां क्वेश्चन है, सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? प्लूटो। तो यहाँ पे आपको भूगोल से भी क्वेश्चन याद करके जाने हैं, जो भी आपका सबसे बड़ा ग्रह, सबसे छोटा ग्रह, इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिलहाल इतना ज़्यादा नहीं हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएँ, लेकिन यहाँ पे ये एक क्वेश्चन है कि भारत का सबसे अधिक शिक्षित संघ प्रदेश कौन सा है, तो वो है लक्षद्वीप। तो दोस्तों ये पंद्रह टॉप क्वेश्चन थे जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे और हंड्रेड परसेंट ये पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन किसी न किसी दिन आपके एग्ज़ाम में रिपीट होंगे।